नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Daily Study में। जैसा कि हम लोग पिछले वाले वीडियो में देखे थे, एसएससी में अभी तक जितने भी सल्तनत काल से प्रश्न पूछे गए थे और पिछले वाले वीडियो में कुछ क्वेश्चंस रह गए थे जो इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। अगर पिछले वाले वीडियो आप नहीं देखे हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, या फिर आप चैनल पर जाकर SSC previous years questions playlist में जाकर सारे के सारे वीडियो आप देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट, लोदी वंश का संस्थापक कौन था? CGL टायर वन 2015 में पूछा हुआ प्रश्न है, लोदी वंश का संस्थापक कौन था? इसका सही उत्तर होगा सी नंबर ऑप्शन, बहलोल लोदी। तो देखिए, लोदी वंश का संस्थापक बहलोल लोदी था, जिनका समय रहा था चौदह सौ इक्यावन से चौदह सौ नवासी तक। और एक बात ध्यान में रखना है, लोदी वंश का संस्थापक बहलोल लोदी ने सैयद वंश के अंतिम शासक अलाउद्दीन आलम शाह को पद से हटाकर दिल्ली का सिंहासन प्राप्त किया था। ऑप्शन सी सही उत्तर होगा, बहलोल लोदी लोदी वंश का संस्थापक था। नेक्स्ट, भारत में तुगलक वंश के बाद कौन सा वंश शासन में आता है? ऑप्शन डी सैयद वंश। तो देखिए, दिल्ली सल्तनत पर शासन करने वाला चौथा वंश सैयद वंश था और सैयद वंश ने चौदह सौ चौदह से चौदह सौ इक्यावन तक शासन किया और उन्होंने तुगलक वंश के बाद राज की स्थापना की थी। नेक्स्ट, दिल्ली सल्तनत का अंतिम वंश क्या था? ऑप्शन डी लोदी वंश। तो देखिए, दिल्ली सल्तनत का अंतिम वंश लोदी था और लोदी वंश का संस्थापक बहलोल लोदी था, आपको मालूम ही है। और लोदी वंश का अंतिम शासक इब्राहिम लोदी था। काफी बार इस तरह से पूछा जाता है कि लोदी वंश का अंतिम शासक कौन था, तो ध्यान में रखना है इब्राहिम लोदी। नेक्स्ट, दिल्ली सल्तनत का राजकाल कब समाप्त हुआ? ऑप्शन बी 1526 ईस्वी में। तो देखिए, तराइन के दूसरा युद्ध के बाद मोहम्मद गौरी ने कुतुबुद्दीन ऐबक को भारतीय साम्राज्य का गवर्नर नियुक्त किया था और मोहम्मद गौरी के मृत्यु होने के बाद 1206 ईस्वी में, कब? 1206 ईस्वी में दिल्ली सल्तनत की नींव पड़ी थी और फरगाना शासक बाबर और दिल्ली सल्तनत के सुल्तान इब्राहिम लोदी के बीच 1526 में 1526 तारीख था 21 अप्रैल और इन्हीं दिन पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था, जिनमें कि बाबर की जीत हुई थी और इन्हीं जीत के साथ दिल्ली सल्तनत का अंत हो गया था और उनके बाद मुगल वंश का साम्राज्य स्थापित हो गया था। तो ध्यान में रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, दिल्ली सल्तनत का राजकाल 1526 में समाप्त हो गया था और ये प्रथम पानीपत युद्ध का भी यही वर्ष रहेगा 1526। और दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो को आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर किया कीजिए और जो भी आपका सुझाव हो वो कमेंट करके आप बता दिया कीजिए। नेक्स्ट, नीचे दिए गए दिल्ली के सुल्तानों के वंशों को कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। इसमें आपको थोड़ा ज़्यादा समय लगेगा, इसलिए वीडियो को आप पॉज कर लीजिए और कुछ ही देर के बाद मैं आपको उत्तर बताता हूँ एक्सप्लेन करके। पहले आप कोशिश एक बार कर लीजिए। तो चलिए इसका उत्तर मैं आपको बताता हूँ। तो चलिए ऑप्शन से चलते हैं। सबसे पहले चलते हैं गुलाम वंश के पास। गुलाम वंश का शासन रहा था बारह सौ बारह सौ छः से बारह सौ नब्बे तक। कहाँ से कहाँ तक गुलाम वंश रहा था? 1206 से 1290। उसके बाद आया खिलजी। खिलजी का समय रहा 1290 से 1320 तक। उसके बाद उसके बाद आया तुगलक। तुगलक का समय रहा 1320 से 1414 तक, ठीक। उसके बाद आया सैयद। सैयद का समय रहा था 1414 से 1450 तक। तो इस प्रकार आपका उत्तर हो गया। सबसे पहले आया गुलाम जो कि 1206 से 1290 तक रहा। उसके बाद आया खिलजी। खिलजी रहा था 1290 से 1320 ईस्वी तक। उसके बाद आया तुगलक। तुगलक जो कि रहे थे 1320 से 1414 ईस्वी तक। और बाद में आया सैयद जो कि 1414 से 1450 तक रहा था। इस प्रकार आपका उत्तर क्या हो गया? पहले गुलाम, उसके बाद खिलजी, उसके बाद तुगलक, उसके बाद सैयद, यानी कि चार एक दो तीन। ऑप्शन डी सही उत्तर होगा, चार एक दो तीन। नेक्स्ट, निम्नलिखित का मिलान कीजिए। इसमें आपको समय थोड़ा ज़्यादा लगेगा, लेकिन ऐसा मत कीजिएगा कि आप इसे सोल्व ही ना करें। सोल्व कीजिए, क्योंकि देखिए ये एसएससी टैक्स असिस्टेंट 2009 में पूछा गया है। ज़्यादा समय लगेगा, वीडियो को पॉज कर लीजिए, उसके बाद मैं फिर आपको उत्तर एक्सप्लेन करके बताने की कोशिश करूंगा।
उम्मीद है आप सोल्व कर लिए होंगे। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। चलिए ऑप्शन ए में जो दिख रहा है तुगलकाबाद, ये गयासिन सॉरी गयासुद्दीन तुगलक ने बनवाया था, यानी कि इसको चार में मिला दीजिए। उसके बाद बात करें लाल किला जो कि दिल्ली में है, ये शाहजहां ने बनवाया था, यानी कि ऑप्शन दो में इसको मिला दीजिए, किसको, बी को। उसके बाद ऑप्शन सी में जो है हौज खास, ये फिरोज शाह तुगलक से संबंधित है, यानी कि इसको तीन से मिला दीजिए। उसके बाद ऑप्शन डी में जो आपको दिख रहा है द सिटी ऑफ सीरी, ये अलाउद्दीन खिलजी से संबंधित है, यानी कि आपका इस तरह से हो गया कि ए का क्या हो गया, चार में मिलाए चार हो गया पहले। उसके बाद लाल किला का संबंध किससे है, शाहजहां से, तो इसका क्या हो गया, लाल किला का शाहजहां जो कि दो नंबर में है, तो दो लिख दीजिए। उसके बाद है आपका हौज खास, हौज खास किससे संबंधित है, फिरोज शाह तुगलक से, ऑप्शन तीन यहाँ पे लिख दीजिए फिर, क्योंकि हौज हौज खास फिरोज शाह से संबंधित है। उसके बाद है द सिटी ऑफ सीरी, ये अलाउद्दीन खिलजी से संबंधित है जो कि एक में आपका है, तो यहाँ पे आप एक लिख एक लिख दीजिए। तो अब आपका उत्तर क्या हो गया, चार दो तीन एक। अब ऑप्शन देख लीजिए, चार दो तीन एक, ऑप्शन बी, चार दो तीन एक सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट, सल्तनत काल में निम्नलिखित में से किस कला की उन्नति सर्वाधिक हुई? ऑप्शन बी स्थापत्य कला। तो देखिए सल्तनत काल में भारतीय स्थापत्य कला के क्षेत्र में जिस शैली का विकास हुआ वह भारतीय तथा इस्लामी शैलियों का मिला हुआ था, इसलिए स्थापत्य कला की इस शैली को इंडो इस्लामी शैली भी कहा जाता है। और सल्तनत काल में स्थापत्य कला की सबसे ज़्यादा उन्नति हुई थी, ऑप्शन बी। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe करना ना भूलें और साथ में Bell icon को प्रेस कर दें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, आपका एक लाइक मुझे बहुत उत्साह भर भर देता है। और इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। Thank you.